जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, ये 5 दिन की पूजा अपने घर में करने से आपको माता काली हर चीज़ की पूछा देने शुरू कर देती है। जैसे आप माता काली से किसी भी चीज़ के बारे में पूछना चाहते हैं, या अपने लिए या फिर अपने घर परिवार के लिए या फिर किसी भी बाहर वाले व्यक्ति के लिए, तो आप लोगों को ये सेवा करनी होती है। ये पूजा आपको करने से ही माता काली और अन्य देवी देवता हर तरह की पूछा देने लगते हैं, और वो भी सच्चे वचन के साथ। तो जितने भी भक्त हैं माँ काली के या फिर अन्य देवी देवता के जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो सभी भक्त माँ काली से बात करना चाहते हैं, अपनी परेशानियों का हल निकलवाना चाहते हैं, सही रास्ता माता काली के ज़रिए देखना चाहते हैं। तो वो बहुत कोशिश करते हैं माँ काली से उनकी बात हो, माँ काली उनको दर्शन दे, फिर वो बात कर सके। हर तरह से वो बड़ी बड़ी पूजा पाठ, मंत्र जाप सब कुछ करते हैं, लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी उनको माँ काली पूछा नहीं देती है। तो पूछा भी देखने का तरीका होता है, ठीक है, और वही तरीका अगर आप आज इस्तेमाल करेंगे तो आपको भी माता काली सच्चे वचन के साथ पूछा दे करेगी। जिसके नाम से आप पूछेंगे, जिसके शहर के नाम लेके आप माता से पूछेंगे, उसकी पूरी की पूरी पूछा आपको माता काली देने लग जाएंगी जब आप 5 दिन की ये पूजा अपने घर में करने लगेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं, सभी भक्त चाहते हैं कि माता काली भी उन्हें पूछा दे। जैसे कोई रोगी व्यक्ति आता है या किसी के मन की बात जानना चाहते हैं आप, आपके साथ वो सही व्यवहार कर रहा है, लेकिन आपको कभी-कभी ऐसा भी फील होता है कि भाई सामने वाला व्यक्ति जो है वो हमारे लिए गलत सोच रहा है, मतलब गलत भावना अपने मन में रख रहा है। तो आप उस चीज़ की जब जानकारी लेना चाहेंगे तो माता काली उस चीज़ की जानकारी देगी कि सामने वाले व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है। पूरी जानकारी आपको सत्य वचन के साथ माता काली देने लग जाती है जब आप 5 दिन की ये पूजा अपने घर में करने लगेंगे। तो पूजा आपको कैसे करनी है ये मैं आपको बता देती हूँ, और 5 दिन तक आपको कंटिन्यू करनी होगी, तभी आपको माता काली पूछा देना शुरू करती है।
तो आप लोगों को सुबह उठकर स्नान कर कर सबसे पहले माता काली को, भोलेनाथ को, सूर्यदेव को एक एक लोटा पानी का चढ़ाना है जल, ठीक है। ये चढ़ाने के बाद अपने घर में मंदिर में गंगा जल छिड़क कर माता काली की देसी घी की जोत जलाएं अपने घर में, ठीक है। सुबह शाम की दो टाइम की ये पूजा आपकी दो टाइम की रहेगी, लेकिन 5 दिन तक रहेगी। तो सुबह आपको जोत जलानी है देसी घी की। देसी घी की जोत जलाने के बाद धूप बत्ती अगरबत्ती जो आप लगाएंगे वो आप लगा दें। उसको लगाने के बाद आपको माता काली को भोग भी चढ़ाना होगा। सुबह के टाइम आपको माता काली को पेड़े का भोग लगाना है, ठीक है। 5 पेड़े आपको दुकान से मिल जाएंगे, वाइट वाले सफ़ेद वाले, वो पेड़े आपको पांचों में से थोड़ा थोड़ा तोड़ के माता काली को भोग में चढ़ाना है कपूर के ऊपर, ठीक है। एक नींबू लेना है, एक जायफल लेना है। जायफल की भेंट आपको सरसों के तेल में जायफल को डुबा के आपको माता को कपूर के ऊपर देना है। ये देने के बाद आपको नींबू को चाकू से काट के उसके अंदर 2 लौंग लगा के, फूल वाली 2 लौंग लगा के माता काली को कपूर के ऊपर ये भोग आपको देना है सुबह के टाइम, ठीक है। आप जो आपने माता को पेड़े का भोग लगाया है, बाकी जो पेड़े का भोग बचता है वो आप खुद खा लें, प्रसाद के तौर पे अपने घर परिवार में सबको बांट दें, ठीक है। फिर आती है शाम की समय। शाम के समय आपको किस तरह से पूजा करनी है। शाम के समय आपको देसी घी की जोत जलानी है, धूप बत्ती लगानी है और आपको अपने घर में छोटा सा हवन माता काली का करना होगा। हवन कैसे करते हैं वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही रखा है, अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट कर देना, मैं आपको एक बार और बता दूंगी किस तरह से हवन करना है। और हवन में आप लोगों को एक नींबू, एक जायफल, लौंग बतासे का भोग, मीठे पान का भोग और उसके साथ साथ 5 तरह की मिठाई का भोग ये शाम के टाइम हवन में लगाना है। अगर मिठाई का ना लगा सको तो सूखे गोले का भोग माता काली को ज़रूर लगा देना। तो ये भोग आपको शाम के समय लगाना है और ये 5 दिन की आपकी पूजा रहेगी। इसी तरह से 5 दिन तक लगातार करनी है। अगर आप इस पूजा को उठाएंगे तो कंटिन्यू करें, अगर पूजा नहीं पूरी तरह से करेंगे तो आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। माता काली आपको सही तरह से सत्य वचन के साथ पूछा नहीं देगी। जब ये पूजा करेंगे तो छठवें दिन आप किसी भी चीज़ की पूछा माता से पूछना ध्यान लगा के, माता आपको पूरा सच सच्चाई में सत्य वचन के साथ बता जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, ओम नमः शिवाय।